हेलो फ्रेंड्स अलके गार्णिंग माज आपका स्वागत है और देखिए आज करते हम टमाटर को रिपोर्ट यान कि टमाटर की पौद जो मेरी जगए-जगए हो गई है और कुछ मिर्ची के हैं तो इन पौदों को मैं आज लेकी चलती हूँ उपर और यह मेरी लगी हुए जोपड़ी है तो इसी में निकलाए टमाटर के पौदे मेरे पहले से प्लांट लग रहते इसमें तो इनको मैं मिट्टी समयत लेके चलूंगी आज तो यह देखिए मैं नीचे से खुर्पी से इसको खाड रहे हूँ ताकि मिट्टी हिले ना इसकी क्योंकि धूप इंद्र काम इतार खाड यह देकिए दो यहां पर लगे हुए और दो आप लगे हैं इनको मिर्ची सम जैसे की तैसा ही रख दूंगी इनको अलग अलग नहीं करूंगी और यह मिर्ची की पोदमाटर मिर्ची के पोदी कीचिन बेस्ट द्वा देते हैं से बीज टमाटल जाने देती हूँ में किषिन से बेस्ट नी कले déjàते हैं तो यह लगने वाले लग जाएंगे उनाही लगेंगे तो नहीं लगए गेंगे तो इनको मैं लोकी चल ती हूं आप उपर तो यह देखिए मैं ऊपर आ गई और यह उपर इतने सारे पोधे लियाई में और यह जो कटों के growbacks बनाएए मैंने इनमें ही लगाऊंगी क्योंकि मैंने शारी सब्सक्र्तिक गत्ते के उनमें तो बीज लगा दी है कुछ बीज रहे गए हैं उनके वही में जल्दी लाऊंगी उनकी वेडियो अभी लगाए नहीं है जिस दिन लगाऊंगी तब डालूंगी और यह देखिए यह कट्टो में मैंने जो मिट्टी तो मेरी पुरानी है इनमें लेकिन इस त पर देखिए नहीं हरेक उसमें राख डाल लेती हूं क्योंकि सर्दियों में जब हमने रोटी बनाई थी तब सर्दियों में राख बहुत यूज गी थी और अब यह कट्टे में जो लाई हूं मैं गाउं से लाई हूं राख बरवा के तो यह राख में जी बहुत ही अच्छी रहती है पेड़ों के लिए तो मैं लाती रहती हूं गाम से जब भी जाती हूं तो यह देखिए मैंने कल जो बीज लगाए थे उनमें भी राख का यूज किया था और अब इन पहुत लगा रहे हूं इनका भी तो यह मिरे मिट्टी ज़रूर दवाएए ताकि तब भी में वीडियो डालूं तो नव टीपिकस ने आपको पास पहुंच जाए यह देखिए मैंने सारे पोदे लगा दिये और सारे कितने छे थे यह दो दो टमाटर के थे दो जगए और एक जगए थे मिर्ची के तो इनमें पानी दे दिया मैं तो चलिए फिर नेस्ट टोपिक पर नेस्ट वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए बाव आए हैपी गार्निंग थेंक यूँ